नमस्कार, स्वागत है आप सबका। तो आज के इस खास वीडियो में हम बनाने वाले हैं झटपट से बनने वाला खिला खिला हेल्दी टेस्टी Dalia pulao, जिसे आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर या फिर स्नैक किसी भी तरह से एंजॉय कर सकते हैं। और ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको आता है बहुत ज़्यादा पसंद। तो चलिए देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। तो सबसे पहले गैस को ऑन करके इसके ऊपर रखेंगे प्रेशर कुकर। इसमें डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून देसी घी और इसे करेंगे मेल्ट। जैसे ही घी गर्म होगा डालेंगे चौथाई छोटा चम्मच हींग और आधा छोटा चम्मच डालेंगे जीरा और हम जीरे के क्रैकल होने का इंतजार करेंगे। जैसे ही हमारा जीरा क्रैकल होगा इसके अंदर हम डालेंगे हमारा दलिया। तो एक कप मेजरिंग कप के हिसाब से मैं डाल रही हूँ उसमें दलिया। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप किसी कटोरी से भी नाप के डाल सकते हैं। अब फटाफट से हम करेंगे गैस को एकदम लो पर, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जले नहीं। और साथ ही हम डालेंगे एक चम्मच अदरक ग्रेट करके, यानी कि कद्दूकस करके। अब इन सारी चीज़ों को लो फ्लेम पर हमें भूनना है करीब एक से दो मिनट तक, या फिर तब तक जब तक कि हमारा जो दलिया है इस पर अच्छा सा कलर नहीं आ जाता, ये अच्छी तरह से भुन नहीं जाता। इस तरह से भूनने पर अदरक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो कुछ देर बाद आप नोटिस करेंगे कि इसका कलर चेंज हो गया है और इसमें अदरक, घी और दलिए की बड़ी अच्छी अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है अगले स्टेज के लिए। बस इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक बड़ा बारीक कटा हुआ टमाटर। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधा कप मटर। ये फ्रेश मटर है जिसे मैंने धो के डाला है। और साथ ही हम डालेंगे इसमें आलू। ये एक छोटा आलू है जिसे मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। वैसे मुझे आलू बहुत पसंद है इसलिए मैं तो इसमें आलू डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी गाजर एकदम बारीक बारीक काट के। अगर आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हैं, जैसे बीन्स, ब्रोकली, जो भी अच्छा लगे। और थोड़े से तिखास के लिए हमने डाला है एक हरी मिर्च एकदम बारीक बारीक काट के। साथ ही डालेंगे इसमें हम स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, वो भी हमारे टेस्ट के हिसाब से। बस अब फ्लेम को लो टू मीडियम करके सारी चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। ऐसा करने से इन सब्जियों का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाएगा, जो टमाटर हैं वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे और इनका स्वाद और बढ़ जाएगा दलिए के साथ। तो चलिए कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं इन्हें। तो 30-40 सेकंड में ही आप नोटिस करेंगे कि टमाटर बारीक कटे हुए थे, अच्छी तरह से पक कर भुन जाएंगे और दलिए का कलर भी चेंज कर देंगे। इस तरह से ब्यूटीफुल सा हो जाएगा। तो बस अब बारी है पानी की। तो बड़ा सीधा सा हिसाब है, एक कप दलिया लिया था तो दो कप पानी डाल देंगे उसी कप से नाप कर। बस इसको अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स।
सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। कुकर को कवर करेंगे लिड से और इसे हम पकने के लिए छोड़ेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक। तो जैसे ही कुकर में आएगी एक सीटी, फ्लेम को एकदम कर देंगे हम लो पर और इसे 30-40 सेकंड के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे और उसके बाद हम कर देंगे गैस को ऑफ। उसके बाद हम कुकर को 15 मिनट के लिए एकदम अनडिस्टर्ब छोड़ देंगे और 15 मिनट बाद ही हम कुकर को खोलकर अपने दलिए को चेक करेंगे। तो चलिए थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं, फिर दिखाती हूँ दलिया कैसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स 15 मिनट हो चुके हैं, चलिए कुकर खोल के चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो बस फाइनल टच देने के लिए इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया 2 से 3 टेबलस्पून। इससे फ्रेशनेस और फ्लेवर दोनों ही बढ़ जाता है, तो थोड़ा सा ज़रूर डालिएगा। अब मैं चला के भी आपको दिखा देती हूँ कि ये कितना बढ़िया खिला खिला बना है, एकदम परफेक्ट जैसा हमें चाहिए था। तो हमारा दलिया पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फटाफट से इसे हम सर्व कर लेते हैं, इससे पहले कि ये ठंडा हो जाए। तो गर्मा गर्म हेल्दी टेस्टी खिला खिला दलिया पुलाव बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप थोड़े से धनिया पत्ते की गार्निश के साथ सर्व कीजिएगा, ये बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप चाहें थोड़ा सा घी या बटर भी डाल सकते हैं इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय।